YDSC का experiment है, बहुत ध्यान आगे देखो, प्लीज यह बहुत बढ़िया question है और हमने बिल्कुल भी नहीं किया और अगर मैं आपको इस test में दे भी दूंगा ना आपसे होगा नहीं अगर आपने इस को ध्यान से नहीं सुला YDSC का experiment है, parallel beam of light है, from the medium of refractive index 1.2 तो refractive index N1, 1.2, तो पीछे से जो medium आ रहे है, वो वहाँ पे vacuum नहीं है, वहाँ पर refractive index N1 है अब वो क्या कह रहे है, a thin transparent film of thickness 1.2 micrometer and refractive index 1.5 is placed in front of S1 कह रहे है जी, ये तो vacuum था नहीं, मैंने इसके आगे glass slab रख दिया ये जो पीछे का refractive index N1, वो तो 1.2 है जो glass slab है, उसका refractive index 1.5 है, और thickness भी given है और एक और मज़िगी बात, वो कहते है, ये जो medium है, ये भी vacuum नहीं है glass slab भी पता नहीं कौन से medium में पड़ी हुई है, और इसका refractive index है 1.4 अब यहाँ पर 3 refractive index है, इस दोनों slit के पीछे अलग, इसके यहाँ अलग और slab का अलग अब वो कह रहा है, ये central point है, दो lights आ रही है, with equal intensity I and I तो आपको ये बताना है, कि यहाँ पर maximum intensity क्या होगी अगर medium vacuum में vacuum होता, तो guarantee है कि यहाँ पर answer 4i होता 4i not की जगा 4i, I and I है ना individual, तो 4i होता अब 4i नहीं होगा, क्योंकि vacuum ना होने की वज़े से optical path calculate करना पड़ेगा तो हो सकता है दोनों wave में path का difference calculate करना पड़ जाए, चलो path difference calculate करते है सबसे पहले, ऊपर की wave, ये देख रहे हो, ऊपर की wave और ये नीचे की wave इनके difference of path को part difference बोलते है, सबसे पहली चीज़ ये जो medium देख रहे हो, पहले वाला, ये N1 refractive index का है सबसे पहला काम हम अपना काम refractive index में करते ही नहीं है, हम अपना काम किस में करते हैं में ये vacuum में करते हैं तो अगर इस medium में आपको lambda given है 400 nanometer, तो vacuum में wavelength क्या रही होगी, उसके लिए optical path, क्योंकि lambda के unit meter होते हैं तो अगर lambda की unit meter है, तो इसको refractive index से multiply कर दें, तो जो इतनमे nanometer आएगा, ये vacuum की wavelength आगई क्योंकि हम सारा कुछ vacuum में convert करने वाले, तो हमें actual wavelength पता लग गई vacuum में इतनी, तो जब मैं wavelength की value पुट करूँगा कि कहीं पर, तो मैं 480 पुट करूँगा, 400 पुट ने करूँगा, ये पहला trick है पहला point clear है, तो wavelength को convert कर लेना है vacuum में, अब आगे कहानी और start होती है, अब ऊपर क्या हुआ, ये तो path बराबर है, इसमें तो क्या calculate करना, यहाँ पर path अलग है, ये path अलग है, तो अगर मैं path का difference निकाल दूँ, वहाँ से आप phase का difference निकाल लेना, वहाँ से intensity incident का formula अलगा तो path क difference कैसे, सबसे पहले ये बताओ, ये जो light है, इसने कितना path cover किया, इसने जितना भी path cover किया, मालो ये s1 होगा है, या s है, चलो, ये distance s है, और ये distance b s है, ये s है, तो इसने कितना cover किया, n2 into s, आपको के into से multiply क्यों क्यों कि medium vacuum नहीं ना, और अगर vacuum नहीं, तो पहले distance को vacuum में convert क तो vacuum के अंदर distance कितना create हो गया, इसमें n2 s, ठीक है, तो ये जो distance अगर vacuum में लिया जाए, तो ये n2 into s हो जाएगा, right, clear हो गया, अब ये बताओ कि इसके अंदर ये path कितना cover हुआ, ये तो हमने किया भी था, इसकी mu क्या है, refractive index s का 1.5 है, और इसको t से क्या कर दिया, multiply, तो ये मेरा path traveled है, वैसे तो slab की thickness t even है, पर vacuum के अंदर ये जो distance travel करेगी glass slab में light, वो mu into t करेगी, तो path travel mu into t, लेकिन एक problem है, बचा हुआ distance कितना बच गया, s minus t, अंदर अगर t है glass slab का, तो बचा हुआ कितना है, s minus t, अब वो भी vacuum नहीं है, तो क्या करना पड़ेगा, vacuum में convert करने क लिए s minus t को n2 से multiply, तो जो s minus t distance बचा glass slab के इलावा, उसको मैंने किसे multiply कर लिया, n2 के साथ, तो ये optical path हा गया, यानि कि vacuum का distance है, ये glass slab के अंदर distance है, तो ये ऊपर की wave का distance है, ये नीचे की wave का difference है, तो यहाँ से minus करके आपको question में s, t, n1, n2 सब given है, path difference हा जाएगा, पर ये step समझ में आया, कैसे किया, ऊपर की wave ने राक्यों में क्या distance travel किया, और नीचे की wave ने क्या travel किया, clear है यहाँ तक, ऊपर की wave को दो हिस्तों में तोड़ लिया, slab में तोड़ लिया अलग, और slab के बिना अलग, slab की थिखने से t, slab के बिना s minus t, और अपने अपने respective, refractive index से multiply कर दि तो यह बहुत important question है, क्योंकि glass labs और medium अगर change होते हैं, तो इसका concept कैसे करना है, वो मैंने आपको बता दिना, ठीक, आया हुए मेंस में